सधी के मानायक, एंगरी यंग मैन और शेहन साओ बॉलिवुड जैसे कई नाम उसे बुलाये जाने वाले अमिताब बच्चन का जन्म आजी के दिन 1942 में प्याया गराज में हुआ था आज अमित जी 80 साल के हो चुके हैं 1979 से अभी तग इस उमर में बड़े परते पर काम करते रहना सच में इंक्रेडिबल है और उससे भी बड़ी बात लगातार 53 सालों से बॉलिवूड में बने रहना आसान नहीं है आज मैं आपको अमित जी के एक ऐसे रिकॉर्ड के बारे में बताने जा रहा हूँ जोन आस तक इस ने तोड़ा और आगे भी साहिदी कोई तोड़ पाए एक एक अक्टर के लिए साल की सबसे बड़ी हिट फिल्म देना एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है पर यहीं अगर लगातर कई सालों तक हो तो जी हाँ अमित जी ने ये कार नामा 1974 से 1979 तक लगातार छे सालों तक करके दिखाया है 1974 में रोटी, कपड़ा और मकान, 1975 में शोले, 1976 में हेरा फेरी, 1977 में अमर अकबर एंथनी, 1978 में मुकदर का सिकंदर और 1979 में सुहाग लगातार छे सालों तक बॉक्स ऑफिस पर राज किया है वैसे ये रिकॉर्ड सलमान खान के पास है, जो दस बार ये कार नामा कर चुके है पर लगातार छे सालों तक बॉक्स ऑफिस पर सलमान खान भी राज नहीं कर पाई All In One की तरफ से अमित जी को एक बार फिर से जनम दिन की हार्दिक सुपकाम नए